Hello everyone, myself Manisha, welcome to MLT Education Point. आज का हमारा टॉपिक है वायरस। वायरस की इंट्रोडक्शन और वायरस की मॉर्फोलॉजी के बारे में हम इस, इस बार पढ़ेंगे। तो इंट्रोडक्शन की बात करें तो वायरस क्या है? Virus are smallest obligate intracellular infective agent. ठीक है, वायरस क्या है? स्मॉलेस्ट है, यानी कि वायरस को आप खुली आंखों से नहीं देख सकते। इनको देखने के लिए हमें एक स्पेशल माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है। तो ये क्या है? स्मॉलेस्ट है, plus obligate intracellular infective agent. Obligate intracellular यानी कि वायरस के पास जो है वो सेल नहीं होती है, ये जो है किसी और सेल पर डिपेंड होते हैं, यानी कि इनकी मल्टीप्लिकेशन के लिए इनको अदर होस्ट सेल पे ये डिपेंड होते हैं, अदर होस्ट सेल की ज़रूरत होती है। इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं? ऑब्लिगेट इंट्रासेल्यूलर, यानी कि इसको मल्टीप्लिकेशन के लिए ये डिपेंड होते हैं किसके ऊपर? किसी भी होस्ट सेल के ऊपर। वो बैक्टीरिया की हो सकती है, कोई भी एनिमल की सेल हो सकती है। ठीक है, they require a living cells और ऑर्गेनिज्म फॉर इट्स मल्टीप्लिकेशन। मैंने अभी आपको बताया कि they require a living cell, यानी कि इसको इसके मल्टीप्लिकेशन के लिए, क्योंकि वायरस जो है जब किसी सेल के अंदर जाएगा तभी इसकी मल्टीप्लिकेशन कर पाएगा। इसके पास डीएनए और आरएनए तो है, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड तो है, बट ये इसके पास सेल नहीं है, इसलिए ये बाहर मल्टीप्लिकेशन इसका नहीं कर सकता। तो इस वायरस को हम लिविंग सेल भी, लिविंग भी कहते हैं और नॉन लिविंग भी कहते हैं। ठीक है, तो they are require a living cell की ज़रूरत होती है इसको। वो किसकी हो सकती है? बैक्टीरिया की भी हो सकती है, किसी ह्यूमन को की भी हो सकती है, और organism for its multiplication. Clear है? दे कंटेन आइदर डीएनए और आरएनए बट नेवर बोथ, यानी कि इसके पास जो है एक न्यूक्लिक एसिड प्रेजेंट होता है, उसके अंदर डीएनए और आरएनए प्रेजेंट होते हैं, बट दोनों नहीं होते हैं, या तो डीएनए होगा या फिर आरएनए ही होगा। तो इस प्रकार हम वायरस को जो है वो दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है, डीएनए वायरस और आरएनए वायरस। तो उसके पास, जिसके पास डीएनए होगा वो डीएनए वायरस, जिसके पास आरएनए होगा वो आरएनए वायरस। क्लियर है? Virus can observe only electron micro microscope. तो मैंने अभी आपको बताया कि इनको, वायरस को देखने के लिए हमें एक माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है, तो हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में इसे देख सकते हैं। It can infect all living form including plant, animal, bacteria, यानी कि ये वायरस जो है वो बहुत खतरनाक है। ठीक है, जैसे कि अभी कोरोना वायरस चल रहा था, तो ये क्या है, किसी को भी इन्फेक्ट कर सकते हैं, प्लांट को भी कर सकते हैं, ठीक है, एनिमल को भी कर सकते हैं, बैक्टीरिया को भी इन्फेक्ट कर सकते हैं। बस इसको तो इसके मल्टीप्लिकेशन के लिए एक सेल की ज़रूरत है, तो वो सेल चाहे प्लांट की हो, एनिमल की हो या बैक्टीरिया की हो।
ठीक है। तो they are smaller than bacteria, can pass through filter. तो ये जो है वायरस जो है वो बैक्टीरिया से स्मॉल होता है। जब हम फिल्ट्रेशन इसकी करते हैं तो बैक्टीरिया से स्मॉल होने के कारण ये फिल्टर हो जाता है थ्रू फिल्ट्रेशन, ठीक है। They have no metabolic activity. अब इसके पास सेल नहीं होती है तो इसके पास कोई मेटाबॉलिक एक्टिविटी इसके अंदर जो है वो नहीं होती है, ना इसको एनर्जी मिलती है। तो they lack the enzyme necessary for protein and nucleic acid synthesis, यानी कि दे लैक द एंजाइम, इसके पास उस एंजाइम की कमी है, ठीक है, जो कि नेसेसरी है किसके लिए, प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड के सिंथेसिस के लिए। तो ये एंजाइम वो किसी होस्ट सेल के द्वारा प्राप्त करता है और इनके इनका सिंथेसिस करता है, ठीक है। दे आर लिविंग और नॉन लिविंग। मैंने अभी आपको बताया कि इसके अंदर लिविंग के कैरेक्टरिस्टिक भी होते हैं और नॉन लिविंग के कैरेक्टरिस्टिक भी होते हैं। इसीलिए साइंटिस्ट ने इसको बिल्कुल लिविंग और नॉन लिविंग यानी कि लास्ट स्टेज पे लाके छोड़ दिया है कि ये या तो लिविंग भी हो सकते हैं या नॉन लिविंग भी इसको कह सकते हैं। कैसे? क्योंकि लिविंग कब होंगे, क्योंकि इसके अंदर डीएनए और आरएनए न्यूक्लिक एसिड प्रेजेंट है तो ये रिप्रोडक्शन कर सकता है, पर कब करेगा, ये किसी सेल के अंदर जाके करेगा, ठीक है, होस्ट सेल के अंदर जाके। तो ये लिविंग इसको कह सकते हैं क्योंकि ये रिप्रोडक्शन कर रहा है, ठीक है। नॉन लिविंग, नॉन लिविंग क्योंकि इसके अंदर सेल नहीं है, ठीक है, तो सेल नहीं है तो नॉन लिविंग, इसीलिए इसको लिविंग और नॉन लिविंग कहते हैं। तो ये तो हो गया हमारा इंट्रोडक्शन। अब हम बात करते हैं वायरस के structure के बारे में, ठीक है। बात करते हैं वायरस के structure की कि वायरस जो है वो किन चीज़ों से मिलकर बना हुआ होता है। तो virus are composed of small number of macromolecules, यानी कि ये स्मॉल नंबर ऑफ मैक्रोमोलिक्यूल से मिलकर बना हुआ होता है। जिस कौन से मैक्रोमोलिक्यूल, तो they consist of nucleic acid core. ये किससे मिलकर बना हुआ होता है, न्यूक्लिक एसिड होता है इसके अंदर, और इसके आसपास जो है एक कोर होती है, ठीक है। तो they consist of nucleic acid. Nucleic acid में क्या हो सकता है, या तो डीएनए भी हो सकता है या फिर आरएनए भी हो सकता है, बट नेवर बोथ, हमेशा दोनों साथ में नहीं होंगे, या तो डीएनए होगा या फिर आरएनए होगा। तो ये क्या होगा, and core surrounded by a protein called the capsid, ठीक है। और ये जो कोर है इसके आसपास जो कोर है surrounded, core surrounded by a protein, ठीक है, किससे, एक प्रोटीन से सराउंडेड होगी जिसे हम क्या कहते हैं, कैप्सिड, ठीक है। सराउंडेड प्रोटीन कॉइड, यानी कि इस ये जो डीएनए आरएनए यानी कि जो न्यूक्लिक एसिड है इसके आसपास एक कोर है, इसे हम कह रहे हैं कोर, जो कि क्या है, एक प्रोटीन की कॉइट है जिसे हम कैप्सिड कहते हैं। ये एक कोर है जो कि एक प्रोटीन की कॉइट है जिसे हम कैप्सिड कहते हैं। क्या कहते हैं, कैप्सिड, ठीक है, इसे हम कैप्सिड कहते हैं। Capsid is composed of a large number of protein subunit polypeptide called capsomere, यानी कि ये जो कैप्सिड है वो क्या किससे बनी हुई थी, लार्ज नंबर यानी कि बहुत सारे नंबर के प्रोटीन सब यूनिट पॉलीपेप्टाइड से मिलकर बनी हुई होती है जिसे हम कैप्सोमियर कहते हैं।
ठीक है, ये जो आपको यहाँ दिखाई दे रही है, ये जो मैंने बनाई है, तो ये क्या है, इसके अंदर जो है वो क्या है, न्यूक्लिक एसिड है। न्यूक्लिक एसिड में या तो डीएनए होगा या फिर आरएनए हो सकता है। और इसके आसपास एक कोर होती है जो कि प्रोटीन की बनी हुई होती है, प्रोटीन की कॉइट होती है जिसे हम कैप्सिड कहते हैं। और ये कैप्सिड जो होता है वो large number of protein sub unit यानी कि पॉलीपेप्टाइड की बनी हुई होती है जिसे हम कैप्सोमियर कहते हैं। क्या कहते हैं? कैप्सो कैप्सोमियर्स कहते हैं। ठीक है, क्लियर है, ये समझ में आया कि ये क्या है, जेनेटिक मटेरियल है, इसके आसपास एक कैप्सिड है, कैप्सिड जो है वो कैप्सोमियर से मिलकर बना हुआ होता है। तो ये जो कैप्सिड है, capsid together with enclosed nucleic acid. अब ये कैप्सिड जो है वो <clears throat> किसको इनक्लोज्ड करके रख रहा है, इस न्यूक्लिक एसिड को, तो वो कहीं ना कहीं उससे अटैच है। तो वो न्यूक्लिक एसिड और कैप्सिड को हम दोनों को मिला के क्या कहेंगे, न्यूक्लियो कैप्सिड, क्योंकि ये जो कैप्सिड क्या करता है, इसको कवर करके रखता है, किसको, न्यूक्लिक एसिड को, तो न्यूक्लियो कैप्सिड उसे हम कहते हैं। Some virus also have a envelope, लेकिन कुछ वायरस जो होते हैं, जैसे कि हमने अभी बताया कि ये कैप्सिड है, कैप्सिड और कैप्सोमियर के अलावा इस तरीके का अगर उसमें बना हुआ है, ये है जैसे कि, तो ये यानी कि ऐसे वायरस है जिनके ऊपर जो है वो इन्वेलप होता है। क्लियर है, इन्वेलप क्या होता है वो भी मैं अभी बताऊंगी। अब हम बात करते हैं इस कैप्सिड के फंक्शन की। तो इस कैप्सिड का काम क्या होता है, तो ये जो कैप्सिड है उस वायरस को या फिर इसके जो जेनेटिक मटेरियल है इसको बाहर के इन्वायरमेंट से बचा के रखता है, यानी कि एक्सटर्नल इन्वायरमेंट जो है उससे बचा के रखता है। और जो होस्ट सेल में जब इसकी एंट्री होती है तो उसको क्या करता है, ये जो कैप्सिड है, कैप्सिड जो है जब होस्ट सेल में वायरस की एंट्री होती है तो इसे फैसिलिटी देता है अंदर एंट्री होने की, क्योंकि हमेशा ये जो डीएनए है और आरएनए या फिर जो न्यूक्लिक एसिड है, जेनेटिक मटेरियल है, वो उस होस्ट सेल के अंदर इंटर होता है, ये जो बाहर का इसका कवर है वो नहीं। ठीक है, तो इन्वेलप की बात कर रहे थे हम। हाँ, तो अब बात करते हैं इसके इन्वेलप के बारे में कि एक मिनट पहले मैं ये हटा देती हूँ, फिर आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो नॉर्मली जो है वो वायरस का स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो ये इस टाइप का अभी हमने बनाया था। तो इसके अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है, ये छोटे छोटे से कैप्सोमियर होते हैं जिससे मिलकर ये कॉइड जो बनी हुई होती है जिसे हमें कैप्सोमियर कहते हैं। ये ऐसा होगा, पूरा डायग्राम देख लेना। तो ये जो डिफरेंट क्या होगा इसमें, जो एनवेलप वायरस होगा उसमें ऊपर एक और लेयर बनी हुई होगी। तो ये लेयर जो है वो लाइपोप्रोटीन यानी कि लिपिड और प्रोटीन की बनी हुई होती है। और ये लिपिड पार्ट जो है वो इसके पास कहाँ कहाँ से आता है, तो जब ये होस्ट सेल कोई सी भी सेल को इन्फेक्ट करने जाता है, कोई से भी जैसे कि बैक्टीरिया का हो गया, ह्यूमन हो गया, ठीक है, प्लांट हो गया, तो जब उनको इन्फेक्ट करता है और जब उनके अंदर से बाहर निकलता है उनको इन्फेक्ट करती के, तो ये वहीं से ये प्राप्त करता है, यहीं से वहाँ उसके साथ में एक लेयर लेके चलता है जो कि लिपिड और प्रोटीन की होती है, उसे हम लिपोप्रोटीन कहते हैं। और इसी लेयर को हम क्या कहते हैं, इन्वेलप कहते हैं। ठीक है, ये कौन सी है, कौन सी लेयर है, लिपोप्रोटीन जिसे हम कहते हैं, यानी कि ये लिपिड और प्रोटीन से मिलकर बनी हुई होती है। और ये कुछ वायरस जो होते हैं वो नॉन इन्वेलप्ड होते हैं, कुछ वायरस जो है वो इन्वेलप्ड होते हैं, यानी कि कुछ वायरस के अंदर इन्वेलप होता है या और कुछ के अंदर नहीं होता है। तो ये इन्वेलप वायरस भी उस वायरस को फैसिलिटी प्रोवाइड करता है होस्ट सेल के अंदर एंट्री होने के लिए, ताकि ये उससे अटैच होकर इस जेनेटिक मटेरियल को अंदर ट्रांसफ़र कर सके। तो ये हमारा हो गया स्ट्रक्चर। अब हम इसकी सिमेट्री की और इसके साइज और शेप के बारे में बात करते हैं। हम्म, बात करते हैं वायरस के साइज़ की। तो वायरस इतने छोटे होते हैं कि हमको हवा में घूमते हुए तो दिख नहीं सकते। तो ये क्या है, इतने छोटे होते हैं, स्मॉल होते हैं कि इनको देखने के लिए हमें एक स्पेशल माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है। Virus are small, approximately 20 to 400 N M in size, यानी कि लगभग जो है वायरस की साइज जो है वो 20 टू 400 एन एम की होती है, जिसमें से सबसे स्मॉलेस्ट वायरस है वो परवो वायरस है जिसकी साइज 20 एन एम होती है, और जो लार्जेस्ट वायरस है वो पोक्स वायरस है जिसकी साइज 400 एन एम होती है। ठीक है, शेप की बात करें तो most of virus are रफली स्पेरिकल शेप के होते हैं। मोस्ट वायरस कैसे होते हैं, स्पेरिकल शेप के होते हैं, बट फिर भी वायरस के हिसाब से उनका शेप जो है वो अलग-अलग थोड़ा डिफरेंट हो सकता है। तो जैसे कि हम एग्जांपल की बात करें तो ये जो हमारा रेबीज वायरस है वो कैसा है, बुलेट शेप्ड का है। ये आपको दिख रहा होगा, ये बुलेट शेप का वायरस है रेबीज वायरस। फिलामेंटस शेप का वायरस है इबोला वायरस, ये फिलामेंटस लाइक स्ट्रक्चर है हमारा। ठीक है, ब्रिक शेप का है तो पोक्स वायरस जो है वो ब्रिक शेप का दिखाई दे रहा है आपको। और स्पेस, स्पेस व्हीकल शेप का जो है वो एडिनो वायरस है। ठीक है, ये व्हीकल शेप का है, ये स्पेस व्हीकल शेप का है इस टाइप का। और व्हील शेप्ड का जो है वो रोटा वायरस है। ठीक है, ये व्हील शेप्ड का। तो इनका स्ट्रक्चर जो है वो चेंज हो सकता है, बट, uh, मोस्ट ऑफ वायरस जो है वो स्पेरिकल शेप के होते हैं। सिमेट्री की बात करें तो वायरस की सिमेट्री जो है वो तीन टाइप्स की होती है, आइकोसाइड्रल, हेलिकल और कॉम्प्लेक्स। ठीक है, मोस्ट ऑफ जो है वो आइकोसाइड्रल ही होती है, क्योंकि ऐसे अगर इन्वेलप्ड वायरस है तो इस तरीके का दिखाई देगा, अगर नॉन इन्वेलप्ड है तो ये ऊपर की जो लेयर है वो हट जाएगी। ठीक है, उसके बाद में हेलिकल की बात करें तो आपको ये स्ट्रक्चर जो है वो हेलिकल जैसा दिखाई दे रहा होगा। इसके अंदर का जो न्यूक्लिक एसिड है वो पूरी तरीके से इस तरीके से स्पाइरल हो, हो गया है, तो उसको हम हेलिकल शेप्ड कहेंगे। कॉम्प्लेक्स सिमेट्री किसकी रहेगी, यानी कि उसमें आइकोसाइड्रल भी दिखाई दे रहा है आपको और हेलिकल शेप भी दिखाई दे रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे, कॉम्प्लेक्स सिमेट्री। और ये किसकी होती है, कॉम्प्लेक्स सिमेट्री होती है हमारी पॉक्स वायरस की। पॉक्स वायरस जो है वो कॉम्प्लेक्स symmetry का होता है, ना तो आइकोसाइड्रल होता है ना ही हेलिकल होता है, यानी कि दोनों उसमें मिक्सचर होता है इसका, इसलिए इसे हम कॉम्प्लेक्स सिमेट्री कहते हैं। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। वायरस की मार्फोलॉजी स्ट्रक्चर को हमने डिटेल में पढ़ा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.